मेरी मम्मी कहती थी कि जिन्दिगी गुलगप्पे जैसी हुन दिया है पेट पले ही पर जावे मन नहीं परता हम दोस्तों लाजसी हैं चडड़ा आगामी 2022 की भारती हिंदिवासा की फिल्म है जो की अदेच चंदन द्वारा निर्देशी थे जिसे आमीर खान ने अपने बेनर तले आमीर खान प्रोडक्शन के तहद बनाया है और अतुल कुरकरनी द्वारा लिखी थे फिल्म में आमीर खान और करीना कपूर मुख्य भूमिकाओं में नजर आ रहे हैं दोस्तों लाजसी हैं चड़ा 1994 में रिलिज हुई फिल्म फोरेश्ट गम का हिंदी रिमेक है फिल्म ओपरेशन ब्लू इस्टार और बाबरी मस्जित के विदवन्स पर भी आधारित होगी गोसित किया गया था प्रधान फोटोग्राफी 31 अक्टूबर 2019 को सुरू हुई फिल्म की सुटिंग भारत में 100 से अधिक स्थानों पर की गई है दोस्तों जो हिंदी सिनेमा में एक नया रिकोर्ड है यह फिल्म क्रिसमस के त्योहार पर 25 दिसंबर 2020 को रिलीज होने वाली थ मगर कोरोना के चलते इसे फिर से टाल दिया गया उसके बाद मूवी की फाइनल तारीक 14 अपरेल 2022 को बैसाखी के सूप आउसर के मोके पर रखी गई मगर फिर से बेड लग दोस्तों मगर कोरोना के चलते इसे फिर टाल दिया गया दोस्तों अब फिल्म को 11 अगस्त 2022 को रक् लाल सीं चड़्डा इस वक्त चर्चा के केंदर में है अदेख चंदन के निर्देशन में बनी इस कॉमेडी ड्रामा फिल्म का ट्रेलर रिलिज किया गया था जिसे दोस्तों ओडियंस ने काफी पसंद किया इसमें आमीर खान को देखने के बाद लोग होलीबूड अभिनेता टॉम हेक्स की कोपी बता रहे हैं दोस्तों दरसह लाल सीं चड़्डा होलीबूड फिल्म फोरेश्ट गम की हिंदी रिमेक है रोबर्ट जेमेकिस द्वारा निर्देशित इस फिल्म की कहानी इसी के नाम के एक उपन्यास पर आधारी थे जिसे विंस्टन ग्रूम ने साल 1994 में रिलीज हुई इस फिल्म ने उस साल सबसे ज़्यादा कमाई की थी पूरी दुनिया में इसे देखा गया था यही वज़े है कि इसकी कहानी अधिकतर सीनेमा प्रेमियों को पता है दोस्तों ऐसे में आमीर खान के सामने सबसे बड़ी चुनोती की खबर यह है कि बोलीवूड फिल्म से पूरी तरह कोपी किये गए है दोस्तों फिल्म लालसी चड्डा को दरसक देखने जाएंगे इसकी सबसे पहली और बड़ी वज़े खुद आमीर खान है क्योंकि आमीर खान को बोलीवूड का मिश्टर परफेक्ट निष्ट कहा जाता है वो अपनी में जी जान लगा देते हैं दोस्तों फिल्म की कहानी से लेकर निर्देशन तक में दखल रखते हैं फिल्म का निर्मान की हर प्रक्रिया में सामिल रहते हैं दोस्तों यही वज़े हैं कि एक बार फिर केवल एक ही फिल्म करते हैं लालसी चड्डा का निर्मान पिछले चार साल से हो रहा है दोस्तों आमीर खान की आखरी फिल्म ठक्स ओफ इंदुस्तान साल 2018 में रिलीज हुई थी उसके बाद से ही उन्होंने लाल सी चड़ा की तैयारी सुरू कर दी थी दोस्तों फिल्म की सुटिंग देश विदेश में 100 से अधिक लोकेशन पर की गई है इस फिल् केटे, छात्र, खिलाडी, सेना के जवान, प्रेमी, पती और पिता के रूप में भी बहुत प्रभावी लगते हैं दोस्तों आमीर को बॉक्स ओफिस पर सफलता की गयारंटी भी माना जाता है भारती सिनेमा इतिहास में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म दंगल 2100 करोल रुपे उनके ही खाते में हैं इस फिल्म का रेकार्ट पाहुवली जैसी फिल्में भी नहीं तोड़ पाई थी तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है रक्षा बंदन पर मौके पर रिलीज होने वाली आमीर खान की मच अवेटेड फिल्म लाल सी ही चड़्डा अ अपने पहले दिन कितने करोल रुपे की कमाई करेगी यह आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों